पटेरा थाना छेतर में महिला की हत्ता के आरोपित पती को पुलिस ने अजमेर से किया गिरफतार HDOP हटाने की प्रैसवारता पटेरा थाना छेतर के पटेरा नगर में बीटी 24 नवमर को महिला मरजिना खान के हत्या मामले में फरार आरोपी मृतिका की पूर्ब पती नफीस खान को पतेरा पुलिस ने राजिस्तान की अजमेर से ग्रफतार करने में सफलता प्राप्त की है हटा HDP नितिस पटेल ने पटेरा थाना प्रभारी RS वागरी के साथ हत्या कांड का खुलासा करती हुए जानकारी दी बताया कि पूर्ब पती नफीस खान ने चाकू मार कर मरजिना खान की हत्या की थी और घटना कर फरार हो गया था टेम गठित का पुलिस द्वारा लगाता जगा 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 आरूपी की तलास के बाद राज्थान के अजमेर के थाना क्रियन गंज पुलिस की मदद से अजमेर से ग्रफतार किया गया है हत्या कांड की बज़ए पती पत्नी का पुराना विबाद बताया गया है जिसकान घटना दिनांग से फरार था और उसकी गिरफतार ही तु पुरिश अधिशक मौजदारत अतकाल एक टीम गठती है जिसमें जहां जहां सूचना प्राप्त हो रही थी पन्ना कटने पथरिया दमों उनसे भी जगवपरिन की तलाश की वे जिस पर से मुखवरी द्वा और जिसका जो उसका पूर का बिवा था अरोप घ्रफतार ही को सस्काने के नागपूर की शूप्रिशिद्ट्र में रोग इवह संदर्य विश्यश्य दॉक्त चणाट फंगल इंफेक्शन के स्पेस लेष्ट मिल्ले का समाय प्रतीम प्रतीम क्ली द्वेश श्यश्य कि चार तारिक को सुभए 10 वजे से साम 5 वजे तक मिलने का स्थान अग्रसेंट मेडिकल एन जनरे स्टोर्स दिवाले वाली की बाजू में पैट्रोल पंप की सामने हटा मोवाइल नंबर 9589243244 धन्यवाद अबर हटा की चैनल को सब्सक्राइब लाइक और कमेंट सेयर करें घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं अपने छेतर से जुणी ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें आप सभी का धन्यवाद दीपक पतेल मोवाइल नंबर 8602179712